अस्सलाम स्टूडेंट्स, मैं हूं सनम नवाज़ और आप देख रहे हैं E school channel. E school channel का जो मेन मकसद है वो है स्टूडेंट को घर बैठे बहुत ही आसान और डिटेल लेक्चर्स की फराहमी करना। और आज हम स्टार्ट करेंगे नाइन्थ की Biology. आपको पता है कि सिंध बोर्ड ने जो नाइन्थ की Biology बुक है वो चेंज कर दी है according to the new scheme of the study. हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह और हमारी इसमें पूरी कोशिश रहेगी कि हम हर चैप्टर को, हर टॉपिक को बहुत ही आसान और डिटेल से जो है वो कवर करवाएं और हर चैप्टर के इख्तिताम पर हम आपको एक्सरसाइज हल करवाएंगे। और अगर किसी भी टॉपिक में, किसी भी चैप्टर में आपको किसी भी किस्म की परेशानी है, कोई क्वेश्चन है तो you may ask in comment section. तो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करेंगे नाइन्थ की Biology का चैप्टर नंबर वन जो कि है IntroductiontoBiology। अब Biology स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा व्यू लेते हैं कि हम Biology पढ़ते क्यों हैं या Biology पढ़ने से हमें किन किन चीज़ों के बारे में मालूमात मिलेगी। तो देखिए, Biology जो है वो एक नेचुरल साइंस है। Biology क्या है? एक नेचुरल साइंस है और जो नेचुरल साइंस होगी वो हमें अंडरस्टैंडिंग देगी किसके बारे में? नेचर के बारे में। ठीक है, Biology जो है वो एक नेचुरल साइंस है, ब्रांच ऑफ नेचुरल साइंस है। जो नेचुरल साइंस होगी वो हमें अंडरस्टैंडिंग देगी अबाउट द नेचर। अब नेचर में देखें दोनों चीज़ें मौजूद हैं। नेचर में तो लिविंग थिंग्स भी मौजूद हैं और नॉन लिविंग थिंग्स भी मौजूद हैं। तो इसका मतलब है कि Biology पढ़ने से हमें इन दोनों चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगी, या हम यूँ कहें कि Biology जो है वो हमें इन दोनों के बारे में क्या रिलेशनशिप है वो बताएगी। बायो क्या बताएगी, या Biology पढ़ने से हमें एक रिलेशनशिप पता चलेगा किसके दरमियान, relationship between relationship between living and non living. ठीक है, लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स के दरमियान एक क्या ताल्लुक़ है वो हमें बायो पढ़ने से पता चलेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल हम मिसाल लेते हैं कि प्लांट्स हैं, ठीक है, या ह्यूमन है या एनिमल है, ठीक है, ये क्या है, living organisms हैं। और हम यहाँ नॉन लिविंग में लेते हैं कि वाटर, वाटर मॉलिक्यूल, ठीक है, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल। अब ये लिविंग चीज़ें हैं जो टोटली डिपेंड करती हैं नॉन लिविंग थिंग्स पर इन ऑर्डर टू सर्वाइव। अपने सर्वाइवल के लिए ये टोटली किस पे डिपेंड करती हैं, नॉन लिविंग। फॉर एग्जांपल हम प्लांट्स और एनिमल पानी के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकते। इसका मतलब है कि ये आपस में इनका एक इंटर रिलेशनशिप है between living and non living things. Biology जो है वो ऐसी साइंस है जो हमें इन दोनों के दरमियान जो कनेक्शन है, जो रिलेशनशिप है, उसके बारे में बताती है, ठीक है। एयर भी हम नॉन लिविंग है और हम लिविंग थिंग्स जो है वो यूज़ करते हैं एयर को, तो ये एक क्या है, क्लोज कनेक्शन है बिटवीन लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स। उसके अलावा ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो Biology में हम पढ़ेंगे आगे जाके। फॉर एग्जांपल evolution है, evolution है, ठीक है। evolution से क्या पता चलता है कि ग्रेजुअली जो वक्त के साथ साथ चेंजेस आई मुख्तलिफ जनरेशन से में, तो हम उनको पढ़ेंगे। इसमें क्या पढ़ेंगे हम, जो ग्रेजुअली चेंजेस आती हैं, gradual changes over a period of time, कि किस तरह पहले एक तरह की चीज़ें थी या living organisms थे और वक्त के साथ साथ उनमें किस तरह की चेंजेस आई, उनको हम पढ़ेंगे evolution में। उसके अलावा हमें डीएनए के बारे में पता चलता है कि किस तरह जो है वो डीएनए के अंदर कौन सी इंफॉर्मेशन है in order to reproduce, in order to live, जो है वो जितनी भी इंफॉर्मेशन है डीएनए मॉलिक्यूल के अंदर वो हमें Biology पढ़ने से पता चलता है। उसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं मगर जो रिलेट करती हैं with living and non living things. इसका मतलब है कि हमें दोनों चीज़ों के बारे में पता चलता है जो हमारे environment में मौजूद हैं, living as well as non living things, ठीक है। तो अब हम अगर एक जामे मकसद निकालें कि बायो पढ़ने से हमें क्या पता चलता है कि how the living world around us is shaped. हमें बायो पढ़ने से ये पता चलता है कि हमारे इर्द गिर्द की जितनी भी दुनिया है उसमें जितनी भी चीज़ें शामिल हैं वो कब, कैसे और किस तरह अरेंज हुई। अब हम आते हैं Biology की डेफिनेशन के ऊपर कि किस तरह हम Biology को डिफ़ाइन करेंगे। तो biology is actually composed of two Greek words, two Greek words. Number one bios and logos. Bios means life and logos means to study. ठीक है, तो Biology जो है वो एक्चुअली कंपोज्ड हुई हुई है या Biology वर्ड है वो दो लफ्ज़ों से मिलके बना है, ग्रीक लफ्ज़ों से। वो लफ्ज़ कौन से हैं? बायोस मीन्स life और लोगोस मीन्स टू स्टडी। तो अब हम बायो को कैसे डिफाइन करेंगे कि it is branch of natural science. ये किसकी ब्रांच है? नेचुरल साइंस की ब्रांच है, which deals with the study of life, study of life और लिविंग थिंग्स। ठीक है, Biology जो है वो दो लफ्ज़ों से मिलके बना है, bios and logos. Bios means life and logos means to study. तो इसका मतलब है कि हम बायो को अब कैसे डिफाइन करेंगे कि it is actually the study of life या लिविंग थिंग्स। हम किस तरह लिविंग चीज़ों को पढ़ते हैं उसको हम कहते हैं Biology. अब ये देखिए जितनी भी इंफॉर्मेशन है, अब लिविंग में प्लांट भी आ जाते हैं, एनिमल भी आ जाते हैं, जितने भी, ठीक है। अभी हम देखते हैं कि जितनी भी इंफॉर्मेशन है किसके बारे में, प्लांट्स और एनिमल की life के बारे में, प्लांट्स और एनिमल की life के बारे में, वो हमें किसने प्रोवाइड की थी? ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन वो प्रोवाइड की थी सर अरिस्टोटल ने। किसने? सर अरिस्टोटल ने। And who he was? He was Greek philosopher.
ठीक है, जितनी भी प्लांट्स और एनिमल की life है उनके बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन मिली है वो हमें दी है सर अरिस्टोटल ने, जो ग्रीक फिलोसोफर थे। और आप देखें Biology जो वर्ड है वो भी ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है और इसी वजह से हम अरिस्टोटल को कहते हैं father of biology, father of biology. ठीक है, अब हम बार बार life, living things, इन्हीं चीज़ों को रिपीट कर रहे हैं, तो पढ़ते हैं कि हम life है क्या एक्चुअली। अब हम पढ़ते हैं कि life इटसेल्फ है क्या। तो life को हम कैसे डिफाइन करेंगे कि it is actually set of characteristics. ये क्या है? एक ऐसा खसूसियात का मजमुआ है जो डिफ्रेंशिएट करता है नॉन लिविंग थिंग्स को लिविंग से या लिविंग को नॉन लिविंग चीज़ों से। Life को हम कैसे डिफाइन करेंगे कि it is a set of characteristics जो क्या करते हैं, जो डिफ्रेंशिएट करते हैं, which differentiate living things from non living things. Life को हम कैसे डिफाइन करेंगे कि it is actually a set of characteristic. ये ऐसी कैरेक्टरिस्टिक का, खसूसियात का मजमुआ है जो डिफ्रेंशिएट करता है, फ़र्क बताता है किसमें, between living things and non living things, के किस तरह ये आपस में, अ, मुख्तलिफ हैं। अब ऐसे कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो डिफ्रेंशिएट करते हैं? For example growth and change, ability to reproduce, have metabolism and breathe, being made up of cell, and maintain homeostasis.
ठीक है, ये वो तमाम कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो लिविंग थिंग्स में होते हैं और नॉन लिविंग थिंग्स में नहीं होते। फॉर एग्जांपल लिविंग थिंग्स में ग्रोथ होती है और ग्रोथ के साथ साथ क्या आती है, चेंजेस आती हैं। लिविंग थिंग्स में ये एबिलिटी होती है कि वो reproduce होते हैं, ठीक है, और उनमें metabolism, metabolism क्या है? Metabolism हमारे लिविंग सिस्टम में जितने भी टोटल रिएक्शंस हो रहे हैं, कैटाबॉलिज्म एंड एनाबॉलिज्म्स, तोड़ फोड़ हो रही है और चीज़ों का बनना, ये सारी चीज़ें मिला के हम कहते हैं मेटाबॉलिज्म्स। वो भी हम, हम लिविंग थिंग्स के अंदर हो रही हैं। ब्रीथिंग यानी सांस लेने का अमल भी <clears throat> लिविंग थिंग्स में होता है और लिविंग थिंग्स जो है वो बनी हुई होती है, they are being made up of cell, that is the basic unit of, basic unit of life. उसके अलावा ये अपनी homeostasis को मेंटेन रखते हैं। अब homeostasis क्या है? Homeostasis जो है वो मेंटेनेंस है। क्या है? मेंटेनेंस है। किसकी? इंटरनल environment की। Homeostasis क्या है? इंटरनल environment की मेंटेनेंस को हम कहते हैं homeostasis. अब इंटरनल environment में क्या आ जाता है? फॉर एग्जांपल हम कहें कि हार्मोनल लेवल्स की मेंटेनेंस, हार्मोनल लेवल या ब्लड प्रेशर या बॉडी टेम्परेचर या न्यूट्रिएंट्स लेवल, न्यूट्रिएंट्स लेवल, ये तमाम चीज़ें आ जाती हैं homeostasis में कि homeostasis में क्या होता है कि इंटरनल environment की मेंटेनेंस होती है। उसमें कौन-कौन सी चीज़ें आ जाती हैं? फॉर एग्जांपल हार्मोनल लेवल आ जाता है या न्यूट्रिएंट्स का लेवल आ जाता है या हमारा बॉडी टेम्परेचर है, बॉडी प्रेशर है। इस तरह हम life को डिफाइन करते हैं कि किस तरह लिविंग या ऑर्गेनिज्म की या जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो डिफरेंट हैं किससे, नॉन लिविंग चीज़ों से। अब हम आते हैं major division of the biology के। Biology जो है वो एक्चुअली तकसीम होती है तीन मेजर डिवीज़न में। कौन-कौन सी हैं वो? Zoology, botany and microbiology. Biology जो है वो कितनी डिवीज़न में डिवाइड होती है? मेनली थ्री डिवीज़न में डिवाइड होती है, that is zoology, botany and microbiology. Zoology जो है वो ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है। किसका? ग्रीक लैंग्वेज वर्ड से निकला है, that is zoon, which means animal.
ठीक है, तो अब हम zoology को किस तरह डिफाइन करेंगे कि it is actually the division of biology which deals with the study of animal, study of animal. अब इसमें एनिमल्स की कौन-कौन सी चीज़ें पढ़ेंगे हम? एनिमल्स की जो है वो बिहेवियर पढ़ेंगे फॉर एग्जांपल, या इनकी क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, distribution पढ़ेंगे, ठीक है, या इनकी फिजियोलॉजी पढ़ेंगे। ये तमाम चीज़ें हम पढ़ेंगे, इनका स्ट्रक्चर पढ़ेंगे एनिमल्स का, यानी हम साइंटिफिक स्टडी करेंगे किसकी? एनिमल्स की। उसमें वो तमाम चीज़ें आ जाती हैं, उनका बिहेवियर है, उनकी क्लासिफिकेशन है, distribution है, फिजियोलॉजी है और उनका स्ट्रक्चर है। तो इस तरह हम डिफाइन करते हैं zoology को। नेक्स्ट डिवीजन है botany. ये भी अगेन ग्रीक लैंग्वेज का लफ्ज़ है, कौन सा? बोटान, which means pasture or grass. ठीक है, ये ग्रीक लैंग्वेज का लफ्ज़ है जिसका मतलब है ग्रास, घास या पौधे। ठीक है, तो इसका मतलब है कि हम Biology को किस तरह डिफाइन करेंगे कि it is actually the scientific study of, scientific study of plants. ये प्लांट्स की साइंटिफिक स्टडी को हम कहते हैं botany. अब साइंटिफिक स्टडी में क्या क्या आ जाएगा, वही जो हम एनिमल्स का पढ़ेंगे। फॉर एग्जांपल क्लासिफिकेशन आ जाएगा, distribution आ जाएगा, ठीक है, या हम इनकी फिजियोलॉजी पढ़ेंगे और इनकी इकोनॉमी पढ़ेंगे। ये सारी चीज़ें आ जाएंगी botany में, जो कि है study of, scientific study of plant. अब थर्ड डिवीजन है microbiology. तो word micro means, the word micro means small, bio means life and logos means to study. तो अब हम microbiology को कैसे डिफाइन करेंगे कि it is branch of biology, it is branch of biology जो हमें बताती है किसके बारे में, स्मॉल क्रिएचर्स। किसकी स्टडी है? साइंटिफिक स्टडी है। Microbiology जो है वो साइंटिफिक स्टडी है, किसकी? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की।
ठीक है, microbiology जो है वो साइंटिफिक स्टडी है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की। अब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो है वो कौन से हैं? फॉर एग्जांपल हम कहें कि बैक्टीरिया है, वायरसेस हैं, ये सारे आ जाते हैं किसमें? माइक्रो ऑर्गेनिज्म में। और माइक्रो को, माइक्रो मीन स्मॉल। अब ये हम क्या करते हैं कि वो तमाम वो ऑर्गेनिजम्स हैं जो आम आंख से हम नहीं देख सकते, इनको देखने के लिए हम माइक्रोस्कोप का यूज़ करते हैं। और ये थी Biology की तीन division, that is zoology, botany and microbiology. अगर इसमें आपको किसी भी किस्म की कोई कन्फ्यूजन है तो you may ask in comment section. और अगर आपको मेरे लेक्चर अच्छे लगते हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। थैंक्स।